सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Equality News में पहली बार। आ, सर आ, क्या कहना चाहेंगे आप, भाजपा चुनाव रद्द करवा रही है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
पहले तो आपकी न्यूज़ चैनल Equality News को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद, जो आपने मुझे ये मौका दिया, बोलने का मौका दिया, क्योंकि आज शायद दिल्ली के लिए नहीं, शायद भारत के लिए इस लोकतांत्रिक स्थिति में जो समय है शायद परीक्षा का समय है, क्योंकि ये जो देश है वो लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश तब बनता है जब इसमें चुनाव कराए जाते हैं। और चुनाव कराने से मतलब है कि चुनाव कराने के बाद ही कोई भी व्यक्ति नेता बनता है, वो नगर निगम का सदस्य बनता है, वो विधानसभा का सदस्य बनता है, वो राज्यसभा का सदस्य बनता है, वो लोकसभा का सदस्य बनता है। और यहाँ तो दिल्ली के अंदर भारतीय जनता पार्टी इतना ज्यादा घबरा चुकी है कि वो चुनाव करवाने के ही पक्ष में नहीं है। मैं दीपक कुमार बंसल त्रिलोकपुरी विधानसभा से वार्ड नंबर वन से आम आदमी पार्टी का बहुत छोटा सा कार्यकर्ता हूं, लेकिन आज जो स्थिति बनी हुई है मैडम, मैं केवल एक आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता के हैसियत से बात नहीं करना चाहता। मैं ये बात कहना चाहता हूं इसलिए कि आज अगर देश में चुनाव ही टाल दिए जाएंगे तो फिर देश का होगा क्या? आप देखिए, मानते हैं कि चलिए नगर निगम को एक करने की जरूरत थी, तो हम और आप तो शायद एक पढ़े लिखे समाज से हैं, हम और आप तो एक समझदार समाज से हैं। हमें और आपको पिछले पंद्रह साल से बीजेपी जो है पिछले पंद्रह साल से नगर निगम के अंदर राज कर रही है, नगर निगम के अंदर शासन कर रही है। उन्होंने एक नगर निगम को भी चलाया है, उन्होंने तीन नगर निगमों को भी चलाया है, उनका एक महापौर भी रहा है, उनके तीन महापौर भी रहे हैं। तो उनको तो ये बात पहले से आभास हो जाना चाहिए था ना कि इनको करना क्या है। और उसके बाद भी आज इन्होंने आज तभी क्यों फैसला लिया जब चुनाव निश्चित होने थे? जिस दिन चुनाव की डेट डिसाइड होनी थी उसी दिन इन्होंने क्यों फैसला लिया चुनाव को रद्द करने का, पहले क्यों नहीं लिया? दूसरी बात यह है, चलो चुनाव रद्द कर दिए तो आप ये तो बताओ कि आप चुनाव करवाओगे कब? क्योंकि हर चीज की एक समय सीमा होती है, हर चीज की एक तैयारी होती है। और अगर आप कहते हो कि चुनाव कराने में साल भर का समय लगेगा, तो क्या ऐसा है कि चुनाव करवाने के बाद में, में, में नगर निगम को एक नहीं किया जा सकता? चुनाव करवाने के बाद भी तो नगर निगम को एक किया जा सकता है, लेकिन ऐसा क्या है कि आपको अभी चुनाव रद्द करने हैं?
केवल इसलिए कि आम आदमी पार्टी की लोकप्रियता ज्यादा है और भारतीय जनता पार्टी की कम है, तो मैडम ये तो बीजेपी के लिए हार है, बहुत बड़ी हार है, बहुत बड़ी हार है। मैडम भाजपा को सीधा सीधा आम आदमी पार्टी की जीत दिखाई दे रही है और अपनी हार दिखाई दे रही है, इसके अलावा कुछ और है ही नहीं। और ये केवल ये मेरा प्रश्न नहीं है, ये तो आप जनता में कहीं भी जाके पूछ सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की क्या सोच है। गली गली में बच्चों से पूछ सकते हैं कि किसने काम किया है दिल्ली के अंदर। और दिल्ली की राजनीति काम से होती है, नाम से नहीं होती है मैडम। और काम की राजनीति में केजरीवाल जी नंबर वन। लेकिन क्या ये ठीक बात है कि एक लोकतांत्रिक देश में जब आपको लग रहा है आप चुनाव हारने वाले हो तो आप चुनाव ही खारिज कर दोगे, आप चुनाव को आगे ले जाओगे? ये तर्कसंगत नहीं है मैडम। चुनाव होना ये लोकतंत्र में अधिकार मिलता है जनता को, और चुनाव होने के बाद ही एक सरकार चुनी जाती है जो आगे जाकर के लोगों का भला और बुरा सोचती है, उनके लिए कदम उठाती है। लेकिन अगर ऐसा होगा ही नहीं तो मैडम इस देश में लोकतंत्र नहीं, सिर्फ तानाशाही चलेगी, तानाशाही। यही तो डर है मैडम कि चलो दिल्ली में मान लिया, लेकिन ऐसा हुआ फिर तो भारतीय जनता पार्टी तो आज अपने आप को कहते हैं हम तो पूरे देश की, पूरे विश्व की सबसे बड़ी पार्टी है, सबसे बड़ी पार्टी, हमारा तो बहुत बड़ा रुतबा है। तो फिर इसका मतलब तो यह है जहां भी आपको दिखाई देगा कि हम चुनाव हार रहे हैं तो आप वहां पे चुनाव रद्द कर करवा दोगे, क्योंकि आप तो भैया बैठे हो ना, सर्वोच्च सदन में बैठे हो आप, आपके पास तो ताकत है, फिर तो आप चुनाव रद्द करा दोगे, फिर इसमें लोकतंत्र कहां बचेगा मैडम? फिर तो आप सीधा सीधा बोल दो हम राजा हैं और तुम हमारी प्रजा हो, जो हम कहेंगे वो तुम्हें करना पड़ेगा। कंफर्म है मैडम, और ये बात हमारे कहने से नहीं है, ये बात भाजपा के रवैये से साबित होती है, क्योंकि भाजपा चुनाव से पहले हार का मन बना चुकी है। अगर उनको लग रहा होता कि हम चुनाव जीत रहे हैं तो वो चुनाव को रद्द नहीं करते, चुनाव को आगे नहीं बढ़ाते, चुनाव को सही समय पे कराते। इनके लिए तो देश में, मैंने उस समय भी यही कहा था कि देश में ऐसा लगता है कि लोकतंत्र नहीं है, शायद देश में तानाशाही है। तो उससे आज तो ये साबित हो रहा है मैडम, आज कोई भी कुछ भी कहता रहे, जनता कुछ भी कहती रहे, लोकल नेता कुछ भी कहते रहे, इनको फर्क ही नहीं पड़ता, इनको करना वो है जो इनको करना है। आज देखो ना आप क्या हो रहा है, सुनने में आ रही है तरह तरह की खबरें कि नगर निगम को भंग कर देंगे और किसी एक लोकल नेता को, जैसे हमारे राज्यपाल जी होते हैं, अधिकार दे देंगे कि अब नगर निगम को आप चलाओगे। ये कहां से तर्कसंगत है मैडम?
बिल्कुल।
ऐसे तो फिर आप हर जगह एक आदमी को अधिकार दे दो, और जैसे होती थी पहले जो राजशाही होती थी कि एक आदमी को अधिकार दे दिया और अधिकार दे करके वो देश को चलाता था, वो राज्य को चलाता था, फिर तो लोकतंत्र की जरूरत ही नहीं रह गई ना मैडम, फिर लोकतंत्र रह नहीं गया देश में।
बिल्कुल।
तो इसीलिए बीजेपी की बहुत बड़ी हार है, चुनाव से पहले की हार है। लेकिन मैं ये प्रार्थना करना चाहूंगा भारतीय जनता पार्टी से कि वो सही समय पे चुनाव कराएं, जिससे कि लोगों को उनसे उनकी चुनी हुई सरकार मिल पाए और उनके लिए अच्छे अच्छे कार्यों को कर पाए। और ये तो निर्णय समय करेगा कि सरकार भारतीय जनता पार्टी की बनती है या आम आदमी पार्टी की बनती है। तो मैडम, जनता के रिव्यू क्यों नहीं होंगे? आप देखिए ना कि ठीक उसी समय पर जब दिल्ली के अंदर नौ अप्रैल को चुनाव की घोषणा होनी थी, ठीक उसी समय पर भारतीय जनता पार्टी ने एक पत्र राज्यपाल जी के माध्यम से चुनाव आयोग के जो हमारे मुख्य हैं उनके पास पहुंचवाया और पहुंचवा करके उनसे ये कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी नगर निगम को एक करना चाहती है, जिसकी वजह से आप इस तिथि को आज रोक दीजिए। ये कहां से तर्कसंगत था मैडम? उससे पहले क्या भारतीय जनता पार्टी के नेता सो रहे थे? उससे पहले हमारे राज्यपाल महोदय सो रहे थे? उनको नहीं पता था कि दिल्ली के अंदर चुनाव होने हैं? लेकिन केवल उसी समय पर चुनाव को रोक देना ये एक लोकतंत्र की हार है, ये लोकतंत्र के खिलाफ है, सरासर खिलाफ है और बिल्कुल गलत है। ये भारतीय जनता पार्टी की क्या सोच है अब ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन शायद आज हम लोकतंत्र में रहते हैं, अलग अलग जाति अलग अलग प्रांतों से आकर के लोग रहते हैं और सब एक होकर के रहते हैं, तो इसके अंदर ऐसा संभव नहीं है कि किसी भी तरीके से अलोकतांत्रिक तरीके से आगे बढ़ा जा सके या रहा जा सके। इसके अंदर बीजेपी की हार होगी, बिल्कुल होगी, चाहे बीजेपी चुनाव आज करा ले चाहे एक साल बाद करा ले। दिल्ली की जनता आम आदमी पार्टी को पसंद करती थी, करती है और करती रहेगी। आज भारतीय जनता पार्टी पंद्रह साल से शासन में है, मगर हमें नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी ने किसी नगर निगम की किसी भी समस्या पे ध्यान दिया है। तो अगर हम सत्ता में आते हैं तो उन सभी समस्याओं पे ध्यान देंगे और वही कार्य करके दिखाएंगे जिन कार्यों को कर करके विधानसभा के अंदर आज पंजाब राज्य के अंदर आम आदमी पार्टी को लोगों ने पसंद किया है। तो हम वही प्रयास करेंगे कि दिल्ली की राजनीति में जब हम नगर निगम में जाएं तो हम वहां भी वो मेहनत कर पाएं, वहां भी वो प्यार जनता को दे पाएं कि वो हमें आगे भी दूसरे राज्यों में जगह दे और हमारा मार्गदर्शन करे। धन्यवाद।